सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? थंबनेल पे आपने तो क्लिक कर दिया है और बजाज चेतक को क्यों सजेस्ट करता हूं मैं उसके बारे में भी आज एक डिटेल में बताने वाला हूं। कोई स्क्रिप्टिंग नहीं, कुछ नहीं, बस मैं आपको सजेस्ट क्यों करना चाहता हूं बजाज चेतक उसके बारे में बात करूंगा। अगर आपकी प्रायोरिटी है रेंज और टेक्नोलॉजी तो भैया वीडियो अभी छोड़ के जा सकते हो, बट मैं ये वीडियो उन लोग के लिए बना रहा हूँ जो एक से डेढ़ लाख रुपए खर्चा करने का सोच रहे और चाह रहे हैं कि पाँच से छः साल तक उनको कोई भी ईवी गाड़ी चेंज करने की जरूरत ना पड़े और जो उन्होंने गाड़ी खरीदी है उसमें ज़्यादा दिक्कतें ना हो, सर्विस से रिलेटेड, चाहे वो क्वालिटी से रिलेटेड, चाहे वो बॉडी पार्ट से रिलेटेड। इसलिए इस गाड़ी को मैं क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ वो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। सो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, बजाज चेतक एक ऐसी गाड़ी जो कि बहुत लिमिटेड सिटीज में अवेलेबल है, लाइक 20 प्लस सिटीज में है। अगर आपकी सिटी में नहीं है तो मेरा कोई कसूर नहीं है, क्योंकि मेरे को काफी पसंद है ये गाड़ी। और क्यों पसंद है, पहली चीज तो इसकी build quality, best build quality बोल सकते हो in EV. Full metal body है और मेटल बॉडी होने के कारण इसकी जो बिल्ड है वो काफी सॉलिड होती है जब आप गाड़ी को चलाते हैं। यहाँ पे अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी भी यूज की गई है, हालांकि इसके कुछ ड्रॉबैक है जिस कारण से ज्यादा फेमस नहीं हो पा रही है। अगर आपको पांच साल छह साल तक कोई चिक चिक झिक झिक नहीं चाहिए ना, तो ये गाड़ी आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। पहली चीज तो हाई क्वालिटी बैटरी यूज हुई है, थ्री किलोवाट की यहाँ पे बैटरी यूज हुई है। एंड यहाँ पे जो रेंज निकल के आता है that is 90 kilometre with a single charge, ऐसे कंपनी क्लेम करती है, बट एक्चुअल में इससे कम ही मिलता है। आप बोलोगे थ्री किलोवाट की बैटरी है और इतना कम रेंज, वेल दोस्तों जो बॉडी है वो काफी हैवी है। क्यों हैवी है? क्योंकि यहाँ पे मेटल यूज हुआ है। अगर मेटल यूज नहीं होता, ये भी एक फाइबर बॉडी होती तो शायद जो रेंज आपको मिल रही है वो 120 इजीली मिलती, लेकिन कंपनी ने बैटरी की जगह बॉडी पे काम करना ज्यादा पसंद किया, क्योंकि अगर कोई गाड़ी लेता है बजाज की तो उसे ये ना लगे कि मैंने जो गाड़ी ली है वो बस एक दो साल ही चल पाएगी, उसके बाद इसकी बॉडी, ग्राफिक्स, पेंट दिक्कत करने लगेगी और पांच साल तक तो टिकेगी नहीं। तो बजाज ने ऐसा नहीं किया है, बजाज ने ऐसी गाड़ी बनाई जो लंबे समय तक सपोर्ट दे पाए। अगर मोटर की बात करें तो यहाँ पे मिड सेट मोटर है। मिड सेट मोटर भी ऐसा नहीं है कि फर्जी है, बहुत अच्छा मोटर है। 3.8 किलोवाट का मोटर मिलता है, बेल्ट ड्राइव है, साथ ही साथ पीछे साइड जो टायर में पावर जाती है वहां पे गियर्स दिए हुए हैं, जिससे काफी स्मूथ राइड हो जाती है एंड लोगों को बहुत पसंद आती है गाड़ी। यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंटेशन है बहुत ही बेसिक है, डिजिटल है और सारे की सारी चीज आपको स्विच के थ्रू ही कंट्रोल करना पड़ता है। वही मैं बोल रहा हूँ आपको, अगर टेक्नोलॉजी आपने सोचा है तो प्लीज आप वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। मैं ये वीडियो उन लोग के लिए बना रहा हूँ जो लिटरली अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी को पांच से छह साल तक रखने वाले हैं, उन लोग के लिए। चार्जिंग की बात करो तो यहाँ पे चार्जिंग भी बहुत ही मिनिमलिस्टिक है, लाइक हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में पांच घंटे लगता है। और यहाँ पे जो पच्चीस परसेंट जो बैटरी है वो चार्ज काफी फास्ट हो जाता है, बट उसके बाद जो चार्जिंग है वो काफी स्लो होती है और पांच घंटे में हंड्रेड परसेंट चार्ज होती है। यहाँ पे कंपनी कुछ वारंटीज भी बहुत अच्छी देती है, seventy thousand kilometre and seven year warranty, और ये बेसिकली बॉडी का है। अगर मैं बैटरी की बात करूँ तो fifty thousand kilometre and three years warranty बैटरी की है। लेकिन अगर इस बैटरी की बात करूँ तो तीन साल से ज्यादा चल जाएगी ईजिली, क्योंकि इसमें चार्जिंग फास्ट नहीं दी है, मिनिमलिस्टिक दिया है, जिससे इसकी लाइफ बरकरार रहे। और यहाँ पे जो इसकी प्राइस है, कंपनी बोलती है one lakh forty one thousand eight eighty four है, बट ये ऑन रोड आते आते एक लाख साठ तक पहुंच जाती है। एक लाख साठ हजार में आपको रेंज तो कम मिलता है, ये तो फैक्ट है, रेंज कम है, लेकिन जो मुद्दे की बात है वो है इसकी बिल्ड क्वालिटी। अगर आपको पाँच से छह साल सात साल तक भी इस गाड़ी को कैरी करना है तो इजीली कर सकते हैं। अगर बैटरी खराब होती है तो सिर्फ बैटरी चेंज करो बस, और कुछ नहीं। बाकी बॉडी वैसी की वैसी सॉलिड, ग्राफिक्स वैसी की वैसी सॉलिड, पेंट क्वालिटी वैसी की वैसी सॉलिड रहेगी। अगर आप दूसरी गाड़ियों से कंपेयर करें जहाँ पे फाइबर बॉडी यूज हुई है, उसमें पेंट क्वालिटी आपको दो तीन साल में ही समझ में आ जाएगा कि कैसी है, दिक्कतें आने लगेगी। छोटा मोटा भी अगर गाड़ी गिर जाती है बहुत तेज इंपैक्ट लगता है। ये सारी चीजें चेतक की इस गाड़ी में पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है, क्योंकि मेटल बॉडी है, रिजिड बॉडी है, इस कारण से। बाकी तो यहाँ पे आपको सिंगल स्विंग आर्म मिलता है, चाहे फ्रंट हो चाहे रियर हो, और दिखने में भी बहुत अच्छी है और पूरा एलईडी सेटअप है। अगर आपको इस गाड़ी को चेकआउट करना है तो सबसे पहले आपको इसका वेबसाइट पे जाके चेक करना पड़ेगा कि आपके एरिया में ये गाड़ी अवेलेबल है या नहीं है। अगर नहीं है तो कुछ नहीं कर सकते, अगर अवेलेबल है तो एक बार जाके चेकआउट जरूर करिएगा। बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, अच्छे तो प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।